hello दोस्तों, अमृता किचन में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे paneer से एकदम न्यू रेसिपी। ये रेसिपी बहुत टेस्टी होता है। देखिए, देखने में भी बहुत टेस्टी दिख रहा है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर मेरी रेसिपी अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को like, subscribe, bell icon press करना ना भूलें। आइए हम बनाना शुरू करते हैं। मैंने ली हूँ paneer. अब इसमें कुछ ऐड करूँगी मसाले, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, कुछ गरम मसाले, लाल मिर्च पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसको मैं अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेती हूँ। अब इसको अच्छे से ऐसे ही पूरे अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेती हूँ। अच्छे से मिक्स करूँगी जिससे paneer और मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए लगभग मिक्स हो गया है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी लहसुन का पेस्ट और स्वाद अनुसार नमक। स्वाद नमक ऐड करके इसको इस अच्छे से फिर से मिक्स करूँगी। स्लोली स्लोली इसको मिक्स करें, नहीं तो paneer टूट जाएगा। आइए हम इसको फ्राई करते हैं। पैन गरम हो गया है, इसमें ऐड कर लेती हूँ एक चम्मच घी। आप चाहे तो तेल का भी यूज कर सकते हैं, आप टेस्ट के अनुसार जो आपको पसंद हो वो यूज करें। अब देखिए, अब इसको मैं अच्छे से ऐसे मिक्स कर लेती हूँ जिससे घी और paneer अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए अब इसको मैं ऐसे स्लोली स्लोली इसको फ्राई करूँगी जिससे paneer टूटे नहीं, आराम से इसको इसको मैं एक तरफ से ऐसे फ्राई होने के लिए मैं दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे छोड़ देती हूँ। देखिए ये फ्राई हो चुके हैं लगभग। अब इसको मैं जिधर का फ्राई नहीं हुआ है उसको धीरे धीरे मैं इसको paneer को ऐसे पलट लेती हूँ जिससे चारों तरफ से paneer अच्छे से सिक जाए। ऐसे paneer फ्राई करने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहे तो ऐसे ही बना सकते हैं, लेकिन ये paneer फ्राई करने से ही बहुत टेस्टी होता है। देखिए paneer फ्राई हो चुके हैं, मैं इसको अब निकाल लेती हूँ प्लेट में।
ज़्यादा इसको फ्राई नहीं करें, नहीं तो ये ज़्यादा टाइट हो जाएगा। अब इसी पैन में मैं मसाले ग्रेवी तैयार कर लेती हूँ। इसमें ऐड कर लेती हूँ एक चम्मच घी। घी गर्म हो गया है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी ये कुछ खड़ा मसाला, जिसमें मसाले में है दालचीनी, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, जीरा, लवंग, गोल मिर्च। आपको जो भी मसाला पसंद है वो आप ऐड कर सकते हैं। अब इसको एक मिनट तक ऐसे फ्राई हो गया है, कलर चेंज हो गया। अब इसमें ऐड कर लेती हूँ लहसुन के कलियाँ। अब ऐड करूँगी प्याज। प्याज को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। प्याज को मिक्स करके कम से कम इसका हल्का कलर चेंज होने से एक दो मिनट तक कलर चेंज होने तक इसको मैं फ्राई करूँगी। कलर बस हल्का ब्राउन हो जाए। देखिए कलर चेंज हो गया है, हल्का ब्राउन हो चुका है। अब इसमें मैं ऐड कर लेती हूँ टमाटर। अब इसको भी मैं कम से कम दो से दो तीन मिनट इसको मैं फ्राई करूँगी। ऐड कर लेती हूँ इसमें नमक, स्वाद अनुसार ऐड करें। अब इसको मैं फ्राई होने देती हूँ। फ्राई हो गया है। अब इस उसको ग्राइंडर में पेस्ट बना लेती हूँ। इधर ये फिर से तेल गरम हो गया है, घी। अब इसमें मैं ऐड कर लेती हूँ जीरा। जीरा का कलर चेंज होने तक इसको फ्राई होने देती हूँ। ऐड करूँगी इसमें तेज़पत्ता, एक लाल मिर्च खड़ा, इसको कलर चेंज होने देती हूँ। अब इसमें ऐड कर दूँगी बारीक कटा हुआ प्याज। मैंने बारीक कट कर ली हूँ। इसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। मिक्स करके इसको मैं फ्राई होने देती हूँ कलर चेंज होने तक। देखिए कलर चेंज हो गया है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी मसाले। ज़्यादा प्याज फ्राई नहीं करें, इसको हल्का कलर चेंज होने तक। अब ऐड करूँगी हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, ये पनीर मसाले, कस्तूरी लाल मिर्च। यहाँ पे लाल मिर्च मैं तीखी वाली ऐड नहीं कर रही हूँ। आपको अगर ज़्यादा तीखी पसंद है तो प्लीज़ आप ऐड कर लीजिएगा।
अब इसको मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ जो मैंने मसाले का पेस्ट बनाई थी, उसको अच्छे से इसको मिक्स कर लेती हूँ। देखिए अभी से इसका कलर कितना अच्छा आ रहा है। ये फ्राई होगा तो इसका कलर कितना और भी अच्छा आएगा। अब इसको मैं फ्राई होने देती हूँ दो से तीन मिनट। ये दो से तीन मिनट हो गया है, इसका कलर कितना चेंज हो गया है, लगभग फ्राई हो चुका है। बस थोड़ा और फ्राई करेंगे इसको। अब इसमें थोड़ा ऐड कर लेती हूँ स्वाद अनुसार नमक। नमक ऐड कर ली। अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। मिक्स करने के बाद इसको अब अच्छे से मिक्स हो गया है। इसमें मैं ऐड करूँगी क्रीम। मैं ज़्यादा क्रीम नहीं यूज़ कर रही हूँ, थोड़ा क्रीम यूज़ कर रही हूँ। इससे क्रीम से क्या होगा कि बहुत टेस्ट अच्छा आएगा, बहुत टेस्टी बनेगा ये। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो इसमें आप दही भी यूज कर सकते हैं, दही से भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आपको जो पसंद है आप उसको यूज़ करिए। देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया क्रीम डालते ही। अब इसको मैं फ्राई करूँगी, कवर कर लेती हूँ। कवर करके कम से कम इसको मीडियम फ्लेम पे फाइव मिनट पकाती हूँ। फाइव मिनट हो गया है, इसका कलर बहुत अच्छा आ गया है, ये फ्राई हो गया है। देखिए ये बहुत टेस्टी बनता है, आप लोग भी इसको बहुत ट्राई कीजिए। अब ये फ्राई हो गया है। अब इसमें मैं ऐड कर लेती हूँ paneer. paneer को ऐड करके मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। देखिए मिक्स हो गया है। अब इसमें थोड़ा सा ऐड करूँगी पानी। आपको जितना ग्रेवी पसंद है आप उस हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा ज़्यादा हल्का सा और ऐड करूँगी। देखिए अब इसको दो से तीन मिनट तक, अब इसको दो से तीन मिनट पकाऊँगी। अब इसमें ऐड करूँगी कस्तूरी लाल मिर्च, सॉरी कस्तूरी मेथी। ये paneer अब तैयार हो गया है। प्लीज़ आप भी ट्राई करें। अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस।